तो आज मैं बनाने जा रहे हूं कलेजी की सब्ची यानि यह बक्रे की कलेजी है जो यह लिवर होता है वह बहुत हेल्दी होता है जो लोग मेजी टेरिन है वो लोग पसंद भी करते हैं तो उसके लिए देखिए हमको क्या क्या इंग्रेजेंट्स नहीं यह वैसे मैंने पहले काट लिए प्याज टमाटर दनिया हरी मिर्च और यह थोड़ा सा खड़ा मसाला इसे मैंने दाल चीनी तेश पत्ता और लॉंग लिया है तो अब यह ओल हमारा गरम हो गया है तो इसमें मैं सबसे पहले अब यह खड़े मसाले डाल दोगी और इसको हम थोड़ा सा बून ले धुण है तो इसके ढेड में यह काँए सब्टे हैं अब हम को गया है तो आप रहाए है तो अब हमको प्याज गूए थे कैसे प्याज को कित्यों आटे में इसको आप मसाला बनाते है इसको हमें और आसा ही करना है तो इसदुआ अब जल्दी बहुनेंगे और जाता है तो जोलते आपको तब जल्दी बहुनेगे , प्यास जल्दी बहुन जाता है तो जीतना मुझे नमक जालना है मैं इसमेदे लुतना या टाल गशेचेश को आहाँ कि घ्रते भी की झीजेगा इस तरह से प्याज में नमक डालने से जल्दी ढून जाता है। जब यह प्याज थोड़ा का फ्रांस ही हो जाएगा तो मैं इसके अंदर अग्याग लखन का पेस डालेंगे। भी भी इस तरह से कच्छे प्याज में अगल्क लेसे नहीं डालते हैं, भोड़ा सा प्याज को भूने केते हैं, और फिर उसके बाद उसमें अगल्क लेशन डालते हैं, आप यह दिखिए। आप देख रहे हैं कि प्यास थोड़ा प्रंसी हो रहा है तो अब मैं क्या करूँगी इसके अंदर हमें यह अग्रट बसन का थेज का प्राइब आप चाहें तो आप अवह पारी काटके भी डाल सकते हैं जैसा आप पसंद करें अग्रट आप चाहें अगर आप चाहें अगर कि आपको इस तरह से ही प्यास करना है जैसा आपको पसंद लगे आप ऐसा ही कीज़ेगा अब देखिए हमने नमक दाला तो यह देखिया प्यास कितनी जल्दी हमारा ब्राउन हो रहा है तो बद इसका बस और गो मिनट तक यह बारा प्यास रहा है ब्राउन हो गएगा उसके इसके दर हम शिके मावाले और टमाटर ढलेंगे दिखे अभी प्यास मरब हम दूं चुका है तो इसके दरबना यह लाल मिर्च दंगे पाउडर चिकन मसाला चिकन मसाला नहीं है तो चलेगा ऐसा कुछ नहीं है कि डालना ही डालना है यह ल्दी और इसको अप्छे से मिक्स कर लेती हूं यह निक्स हो गया और अब मैं इसके अंदर डालेंगी टमाटर यह पीन टमाटर से इसके मैंने पूरेट ना लेती इसके डाल दिया और इसको ते अब हम थोड़ा सा भून लेंगे दालें इसको तोड़ा सा रोस पर इसके अरोमा जाधा अच्छा आता है और यह देखें मसाला जो है जो है जो गया है जंसे हमारा मसाला गूं गया यह दोगी अब मैं इसके अंदर यह जो तनेखी है इसको डाल दूगी अच्छे से दो मिनट तक भूनुड़ी ताक अच्छी करोड़ा सा कलर्रेंज हो जाए जो भी लगाए दालेंगी ताक फूरा सा ठिश्पी रहे कि छिमना में जल्दी दर जाती है तो इसको बहुत लास्ट में पर कि बक्रवाफन कप गजारएं उफ संदून करना है तो आप मैं इसको की कि अपनेेञी ऑप छाओ वें फांशे के भूह दिया है यह बस मैं तो अर बहुम थ्यारे करें अब जивается लाशी दरालर्बास आप अपने इसाब से देखेगा कि अगर जितनी ग्रेवी पानी तब तो ठीक है ने तो इतने में ही बन जागी ने तो उपर से फिर और पानी डालेंगे तो कि थोड़ा सा यह ग्रेवी जो है सैमी रहनी चाहिए अब पानी डाल दिया इसके अंदर और अगर हम इसके उपर ल पर हम इसको रोल के देख लेते हैं देखे ठीक लग रही है सबजी अब यहां इसके अंदर क्या करेंगे अब इसको उमको दो-चार मिनट अभी और पकाना है अभी थोड़ी कच्ची लग रही है कलेजी अभी है थोड़ा अभी हम इसको पांच मिनट के लिए ऐसे ही लो फ इंट की शिम्ला मिर्च डालूंगी लेकिन देखा तो इसमें थोड़ी कसर थी तो इसले मैंने डालו नी तो अब यह है आल्मस्त हो रही है तो इसके अंदर अब मैं यह शिम्ला मिर्च और यह जो है यह दो हरी मिर्ज थी अपने टीस्क के गॉटिंग डाल येगा वो इसके अंदर डाल दिये मैंने अब एक बाला और देंगे जैसे एक बॉइल आजये इसके अंदर तो हम जो है गैस को बंद कर देंगे बस एक मिनट के लिए इसके अंदर अब आजये ये देखिए एक बॉइल आ गया और इतनी ही कंसिस्टेंस ठीक रहते क्योंकि लिवर जो है कहाने में न थोड़ा ड्राय अब इसके सब मजा नहीं आता सुखा सुखा रोटी भी लखा और गलेजी भी फिर वह मजा नहीं आता हो तो इतनी ग्रेवी मेरे क्वाडिंग तो ठीक है बाकी आपकी अपनी मर्दी आपको पतला करना है या आपको ओर ठीक करना है वह आप अपने हिसाब से देखिएगा तो अब मैं इसके अंदर ये जरम मसाला और ये पुसूरी में थी इस तरह से हलका से इसको ये करके डाग दोगी ये देखिए ये हो गया और अब इसमें हरा दूनिया और ये हमाने हमने कर दी कैस बन और ये सब्ची तयार आप आपको पसंद आई हो ये डिश और आप प्लीज बनाईएगा जो वह तो नहीं बना सकते लेकर जो नौन वेजिटेरिन है वह बनाए और प्लीज मुझे फीड़बैक दें और मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत बुलेगा बाई झाली